नमस्कार, मैं हूं दिबांग। ABP NEWS के स्पेशल शो प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपका स्वागत है। लगातार सुर्खियों में बना हुआ है पहलवानों का आंदोलन और अब पहलवानों के अखाड़े में कूद गए हैं किसान नेता राकेश टिकैत। हमारे आज के खास मेहमान, आपका स्वागत है। टिकैत जी, सीधी बात है, आप जिस आंदोलन में जाते हैं वो आंदोलन ही पिट जाता है, हाईजैक हो जाता है, वो कहीं का कहीं चला जाता है।
जैसे
अब ये आंदोलन देखिए, खिलाड़ी जमे हुए थे, खिलाड़ी घर बैठ गए, कुछ लोगों ने शिकायतें वापस ले ली। क्या हुआ, मतलब क्या चाहते हैं आप?
मतलब दो महीने तक भारत सरकार से वे अपनी डिमांड करते रहे और पूरी भारत सरकार मैनेज करने पर लगी रही, उनको नीचा दिखाने पर लगी रही। POCSO जैसी धाराओं में गिरफ्तारी नहीं होगी और दो महीने बाद में फिर कहोगे जी वो आंदोलन तो पिट गया जी, वो आंदोलन वापसी ले लिया जी। क्या करेगा भारत सरकार? किस भाषा को समझती है उस भाषा को बता दो, उस भाषा का इस्तेमाल करा जाएगा। ये लोकतंत्र देश है, इसमें धरने प्रदर्शन के माध्यम से अपनी बात सरकारों के सामने कह सकते हैं और जो सिस्टम को ना मानता हो तो वो फिर किसी चीज को नहीं मानता। ना वो आंदोलन पिटा, ना वे आंदोलन से वापसी हुए हैं, आंदोलन जारी है।
आप ये बताइए कि ये भी आरोप है कि आप ही हैं वो शख्स जिसकी वजह से खिलाड़ियों ने समझौता कर लिया सरकार से, खिलाड़ी थोड़ा पीछे को हट गए, थोड़ा मुलायम पड़ गए।
जी
आप पता नहीं क्या आपने जादू फेरा वहां पर, ये खेलू
नहीं, नहीं, हमने कुछ नहीं। भारत की सर, भारत सरकार की तरफ से मैसेज आया कि क्या खिलाड़ी खाप पंचायतें बातचीत कर सकती है
किससे?
खिलाड़ियों से या खाप पंचायतें कि हम बातचीत करने को तैयार हैं, क्या आप बातचीत कर सकती है? और हमेशा हमारा ये कॉन्सेप्ट रहता है कि बातचीत का रास्ता खुला रहना चाहिए। हमने अपनी तरफ से कभी बातचीत बंद नहीं की। वही था कि उनकी दो बार भारत सरकार से बातचीत हुई और जो खेल कमेटी है उन्होंने ही धरना दिया, वही बातचीत करने वहां पे गए और उन्हीं की भारत सरकार से बात चल रही हुई है।
तो यही बात हुई ना कि जब आप आए तभी ये दरवाजा बातचीत का खुला। आप पहले से तैयारी से आए थे, मैं वहां जा रहा हूं, आपकी बातचीत करवाऊंगा, आप चिंता मत करो।
नहीं नहीं, हमारी किसी से बात नहीं हुई।
आपने ठेकेदारी कर ली इसमें।
हमारी हमारी नहीं नहीं, हमारी सिर्फ कोई माध्यम थे, उन्होंने हमको मैसेज करा कि क्या वे बातचीत कर सकते हैं। हमने उनको कहा कि भारत सरकार बात करना चाहती है तो आप अगर बातचीत करना चाहते हैं तो वे आपको बुला लेंगे, आप अपना बात कर लो।
ये जो माध्यम से आपका होता है ये कौन है, ऐसा माध्यम क्या है? मतलब टिक,
सरकार के ही लोग हैं और कौन होता हमारे माध्यम, कौन नहीं है। अब यहाँ पे भी देखोगे जितने सरकार के लोग होंगे सारे हैं, लेकिन वे डायरेक्ट नहीं बात करते, अपने फोन से बात नहीं करते। अब इतना शिकंजा है हर आदमी के ऊपर, हर मिनिस्टर के ऊपर शिकंजा है। ये तो मुक्ति अभियान देश में चलाना पड़ेगा, इनको भी मुक्त करवाना पड़ेगा।
किसका शिकंजा है?
अब पता नहीं किसका है भाई, किससे ये डरते हैं। मतलब कोई डायरेक्ट बात नहीं कोई भी करेगा देश में।
तो ये जो ये जो मैसेज आया ये आपके पास आया सरकार की तरफ से?
हाँ, हमारे पास आया।
मंत्री का मैसेज आया?
हाँ, मिनिस्टर का मैसेज आया।
खेल मंत्री का मैसेज आया?
नहीं, किसी का भी आओ, वो लिंक नहीं बताना चाहिए, किसी का भी आया तो वो आया, उनकी बात हुई होगी ऊपर। उन नहीं नहीं, चलो जिसका भी आया, ए बी सी डी का किसी का भी आया, उनका नाम गुप्त रखा जाए।
गृह मंत्री जी का?
उन्हें मैसेज करा कि हम बातचीत करना चाहते हैं, क्या खेल कमेटी बात करेगी? हमने ओपनली सोरम और कुरुक्षेत्र की मीटिंग में कहा कि उनकी तरफ से मैसेज है, ये नहीं पता कि झूठ है या सच है। अगर 9 तारीख तक वे बातचीत करना चाहते हैं तो 9 तारीख तक बात कर लें, खेल कमेटी से बात कर लें, नहीं तो 9 तारीख को हम इन पहलवानों को लेके, खेल कमेटी को लेके दिल्ली में जाएंगे और इनको जंतर मंतर पे बैठा के आएंगे, ये हमने कहा था। उसके बाद में इनकी बातचीत शुरू हुई। बातचीत जो हुई वो आपके सबके सामने है।
ये बताइए कि शिकायतकर्ता जो नाबालिग लड़की थी उसके पिता ने शिकायत वापस ले ली, कहा कि नाराजगी में उन्होंने ये शिकायत दर्ज करवा दी थी, ये भी आप ही का करिश्मा है?
आपने कभी एक रात थाने में बिताई क्या कभी पुलिस के बीच में? रात को जब थाने में बीत जाती है ना, वो तोते की ढाल उसने काम करा ना करा सारे अपने ऊपर ले लेता है। ये 2 महीने आंदोलन उन्होंने करा, इन पे क्या प्रेशर रहा होगा, किस तरह से इनके रिश्तेदारों पर प्रेशर रहा होगा। तो 2 महीने में और फिर ये कह रहे कि जी कंप्लेंट वापसी ले ली। कंप्लेंट कोई वापसी नहीं ली और ना POCSO act में कंप्लेंट वापसी हो सकती, जो भी होगा वो कोर्ट में होगा। उन्हें बयान जरूर हमने पढ़ा है कि बयान उन्हें दिए हैं कि ये गलत था और हमने गुस्से में करा। बहुत सी चीजें बदलवाई जाती है और जिस सिस्टम में भारत सरकार लगी हो, उनके कोच लगे हो, उनके रिश्तेदार लगे होंगे, वे किस किस जगह से संपर्क नहीं उन्होंने किए होंगे, हमारे पास तक नहीं आए। आधे देश के पहलवान आए हमारे पास में, आधी मिनिस्ट्री आई, उन्होंने लोग भेजे होंगे कि ये गलत है पहलवान, तो उनके पास नहीं गए होंगे, गए होंगे, बदल दिया होगा।
तो ये तो आप आप अच्छा दांव लगाते हैं। एक तरफ तो आप नारे लगवाते हैं कि मोदी तेरी कब्र खुदेगी, आज नहीं तो कल खुदेगी, दूसरी तरफ आप बातचीत भी करवा देते हैं।
हमारे उसमें हमारे उस पर कभी इस तरह के नारे नहीं लगते।
पर ये लगा वहां पर जंतर मंतर में।
लग गया तो भैया तो जनता है, क्यों लगा रही हो तो जनता से पूछो क्यों लगा रही है। लेकिन हमारे मंच पे इस तरह का नारों का इस्तेमाल नहीं होता। हमारे वहां पे जातिगत नारे नहीं लगते, हमारे वहां पे पॉलिटिकल नारे नहीं लगते। इस तरह के जो नारे लगते हैं वो हमारे नहीं है, वो किसी ने जिसने भी लगाए होंगे उसका ये व्यक्तिगत नारा होगा।
आप इस नारे को सही मानते हैं?
नहीं, हम नहीं मानते सही, ना हमें पता, ना हमारे सामने कभी किसी ने लगाया।
ये बताइए कि आप खिलाड़ियों के आंदोलन में आ गए, आपने किसानों का आंदोलन किया, आप किसान हैं खुद, फिर किसानी कब करते हैं आप?
हाँ, हाँ, हाँ।
समय कहाँ मिलता है आपको किसानी का?
नहीं, कल था मैं खेत में, अभी भी खेत में काम चल रहा, अभी भी खेत में काम चला हुआ है, इकट्ठा रहता है, ज्वाइंट परिवार है, सभी इकट्ठा लेते हैं। खेत में पिछले साल नुकसान काफी हुआ कि खेत में कम ध्यान दिया गया, लेकिन इस साल हम खेत में पूरा ध्यान देंगे और जब टाइम मिलता है ट्रैक्टर चलाते हैं, खेत में काम करते हैं। कल भी गए थे और कल फिर जाऊंगा।
ये क्या है इच्छा, कौन सी ऐसी नस है आपकी कि आप बार बार जहां भी आंदोलन होता है वहां किसी न किसी बहाने आप दिखाई दे जाते हैं?
नहीं, क्यों ना जाए। देखो, विपक्ष का काम है कि कोई घटना देश में घटी उसको वहां पे जाना चाहिए।
विपक्ष को।
विपक्ष ने मुद्दे उठाने बंद कर दिए देश में, तो कोई तो चाहिएगा। आज देश की जनता अपने इशू अपने आप उठा रही है, वे उनके भरोसे नहीं रही। विपक्ष को उठाना चाहिए। देश में मजबूत विपक्ष रहना चाहिए। अगर मजबूत विपक्ष नहीं होगा तो देश में तानाशाहों का जन्म होगा। और ये दौर अब चला हुआ है कि लोकतंत्र से तानाशाही की तरफ देश जा रहा है।
एक बात मुझे समझ में ये नहीं आती, ये जो खाप पंचायत है, क्या खाप पंचायत पुलिस से, कोर्ट से, सुप्रीम कोर्ट से सबसे ऊपर है?
जी
ये सर्वोपरि है?
नहीं नहीं, सर्वोपरि ये नहीं है। जिस टाइम पे ये थी अपना काम पूरा करती थी, और आज भी सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि बहुत फैसले आपको गांवों में निपटाने पड़ेंगे। और खाप पंचायतें या पंच या गांव के सरपंची जो फैसला गांव में करती है वो सही करती है।
पर खाप पंचायतें बहुत बार उल जलूल बातें भी करती हैं, बहुत ही ज्यादा उल जलूल बातें करती हैं।
वो कोई व्यक्तिगत नहीं, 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 वो नहीं करते। कोई एक आध व्यक्तिगत लोग होते हैं जो इस तरह के,
देखिए, 2012 में जींद में खाप पंचायत ने कहा कि ये जो चाउमीन खा रहे हैं ना हम लोग, चाउमीन की वजह से रेप हो रहे हैं, चीनी तो चाउमीन ही खाते रहते हैं।
नहीं, नहीं, वो किसी ने दे दिया होगा इस तरह के, हमारी नॉलेज में नहीं है।
ये आपने सुना ही नहीं।
नहीं, नहीं, हमने सुना नहीं है।
हिंदी कवि मुक्तिबोध ने सवाल किया था, वही आपसे भी है कि पार्टनर तुम्हारी पॉलिटिक्स क्या है। आप खुद ही कह रहे हैं कि आप विपक्ष की भूमिका निभा रहे हैं, तो क्यों नहीं खुल करके राजनीति करते हैं?
नहीं, नहीं, राजनीति वो है जो चुनाव लड़े, अपने कैंडिडेट खड़े करे और सरकार बदलने की और सत्ता पे काबिज होने की बात करें, मुद्दा उठाना राजनीति नहीं है।
चुनाव आप भी लड़ चुके हैं।
आंदोलन जो आप चलाते हैं, जैसे देखिए इतना बड़ा किसान आंदोलन चला, आपको बताया गया दो कौड़ी का आदमी है,
हाँ जी, हाँ
आपको याद है किसने कहा आपके लिए?
हाँ, कहा टेनी है एक माफिया, उसने कहा।
आपने बात की कि आठ किसान, आठ लोग कुचले गए, पांच उसमें किसान रहे, आपने इस्तीफे की मांग की, क्या हुआ उस आंदोलन का?
जी हाँ की। अपनी बात कही तो सकते हैं ना, अपनी बात कही, देश के सामने कही, सरकार ने नहीं बात माननी तो उसका तो कोई इलाज है नहीं, लेकिन हमने अपनी बात मजबूती से उठाई और आज भी आठ लोगों की हत्याओं का वो दोषी है।
आपको क्या लगता है कि क्या वजह है कि किसान इतनी कोशिश करता रहा, किसान ने इतना आंदोलन किया, अखबारों में, टीवी पर इतना आंदोलन छपा, चला, सब कुछ हुआ, एक भी इस्तीफा नहीं हुआ वहां, मंत्री का इस्तीफा नहीं हुआ, मंत्री जस का तस है उसी मंत्रालय में।
जी, जी हाँ, उसी मंत्रालय में। जब सरकार, हमने कहा कि सरकार लोकतंत्र को और उसको मानती नहीं, सरकार देश के संविधान को नहीं मानती, देश के कानून को नहीं मानती और हठधर्मी पे रहती है कि ये हमारा आदमी है तो आप कुछ ही कर लो, हमको करना ही नहीं, तो उसमें क्या कर सकते हैं? हमारे पास में सिग्नेचर पावर नहीं है, आवाज उठाने की पावर है। अगर शर्म सरकारों को हो तो ये काम करेगी, उनके इस्तीफे ले भी।
मैं आपसे पूछ रहा हूं कि आप ऐसी, ऐसा कौन सा दांव लगाते हैं कि आप आंदोलन चलाते हैं, आंदोलन में बड़ी बड़ी बातें करते हैं और असर कुछ नहीं होता?
जी जी, हम ये कह रहे हैं, देश में, देश में कानून ये कहता है कि अगर किसी के ऊपर POCSO act लगा है, आज से पहले भी जिसके ऊपर भी ये धाराएं लगी उसकी गिरफ्तारी पहले हुई और जांच बाद में हुई।
आप सरकार तक को असंवैधानिक बता रहे हैं।
सरकार को और हमने सब प्रेस को और सबके सामने यही तो कहा, लेकिन इस वाले केस में क्यों सरकार नहीं कर रही? ये देश के प्रेस की भी जिम्मेदारी बनती है, देश के कोर्ट की भी जिम्मेदारी बनती है, देश की आम जनता की भी जिम्मेदारी बनती है कि इस केस में क्यों नहीं हो रहा है।
आपके आंदोलन शुरू तो होते हैं, लेकिन मंच पे राजनीतिक पार्टियों के नेता काबिज हो जाते हैं, वो कैप्चर कर लेते हैं।
हाँ,
ऐसा क्यों होता है? कई आंदोलनों में आपके ऐसा हो चुका है।
एसकेएम के जितने भी मूवमेंट हुए, कोई भी पॉलिटिकल लोग उन मंचों पर नहीं गए, वो नीचे रहे, उनको ना माइक था ना मंच था।
ये बताइए कि आप अब क्या चाहते हैं?
वे जहां संतुष्ट हैं उन्हीं की बात भारत सरकार से हो रही है। वे मूवमेंट चलाने को कहेंगे तो मूवमेंट चलेगा। वे जो भी बात होगी आज वे अपनी बात स्पष्ट करेंगे, उसके आगे ही बातचीत होगी, मूवमेंट की होगी, आंदोलन चलाने की होगी।
वो तो एक बात है, आप क्या चाहते हैं?
नहीं नहीं, हमने, हम उस कमेटी के साथ में पूरा, और उनको ये कहा कि आप दबने की, डरने की उसकी जरूरत नहीं है, आप मजबूती के साथ में अपनी बात रखो। आज भी अपनी बात स्पष्ट करेंगे। शायद पंद्रह तारीख तक का भारत सरकार ने उनको टाइम दिया है।
उनकी अरेस्टिंग का, उनकी चार्जशीट फाइल करने का, इसको फास्ट ट्रैक कोर्ट में चलाने का, ये उनको कहा है। पंद्रह तारीख तक का भी उन्होंने टाइम लिया है और आज वे अपनी सारी चीज स्पष्ट करेंगे।
ये बात, इस बात का आपको एहसास है कि जब से आप इस आंदोलन में घुसे हैं तब से इसको जाट बनाम राजपूत और राजपूतों के साथ, ये कहते हैं ब्रजभूषण सिंह के उनके साथ ब्राह्मण भी जुड़े हुए हैं, मुसलमान तक जुड़े हुए हैं, ऐसा बन गया है ये जातिगत इसमें जो है ये आंदोलन या जातिगत द्वेष इसमें दिखाई देता है।
वो क्योंकि जिन लड़कियों ने आरोप लगाए उन लड़कियों को हम सामने नहीं जा सकते, वो लड़की तो एक ठाकुर भी है, लेकिन उनकी आइडेंटिटी छुपा कर रखी जाती है। अगर हम उनको सामने लेकर आते तो वो लड़की उसमें ठाकुर भी है, ठाकुर भी लड़की है।
ठाकुर भी लड़की है। आपने इन लड़कियों से बात की है निजी तौर पर?
नहीं, हमने उनसे किसी से बात नहीं करी, उनकी आइडेंटिटी छुपी रहनी चाहिए।
आपको जो बताया लड़कियों ने वो क्या बताया, क्या क्या करते थे ये?
छेड़खानी करता था, अब छेड़खानी में सारी चीज आ जा, ऐसे हाथ मार के देखता था टाइटनेस पूरी है या कम है। अब बताओ भाई इसका मतलब क्या है? भाई बॉडी टच करना, फिजिकल टच करना, और फिजिकल टच कहां पे करा जाएगा? शरीर के अलग अलग अंग है। आप सर पर हाथ रखोगे तो आशीर्वाद रूप होता है, आप कहीं दूसरे का हाथ रखोगे और उसकी लड़कियों की टाइटनेस देखोगे कि आपकी बॉडी ढीली है या टाइट है, तो उससे क्या मैसेज आएगा? आप बता दो भाई कानून में क्या धाराएं लगती है इसमें।
जैसा आपने कहा कि पहलवानों के आंदोलन में सरकार से आपने बात करने की कोशिश करी, आप पे मैसेज आया सरकार के लोगों का, तो कहीं ना कहीं सरकार आप पे भरोसा जता रही है और दूसरी तरफ आप सरकार के खिलाफ आंदोलन कर रहे हैं, तो आप ही क्यों, और भी किसान नेता हैं और भी लोग हैं, उनसे बात करें
होर के पास में भी आया होगा भाई, होर के पास में भी आया होगा। सरकार तो पाकिस्तान वालों से बात करे, रोज उनके खिलाफ बयान दे और जाकर प्रधानमंत्री वहीं उतर गया बगैर प्रोग्राम के।
तो कहीं ना कहीं।
तो ये विश्वास का उसका नहीं है बातचीत के विश्वास करे। उन्होंने मैसेज कहा कि क्या बातचीत खाप पंचायत और जो खेल कमेटी है वो कर सकती है। हमने वो मैसेज आगे दिया कि इस तरह का मैसेज आया है, झूठ भी हो सकता है और सही भी हो सकता है। उसका टाइम लिमिट बांधा कि नौ तारीख तक का अगर सरकार बातचीत करना चाहती है तो बात कर।
मेरे साथ इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि क्या मैं शिलाजीत की रोटी खाता था, हजार का आरोप लगा दिया, कोई तो सीमा होनी चाहिए।
मतलब आप उनके अगर पूरे बयान उठा के देख लो, इस तरह से बच्चों के बारे में कहा जाता है। शिलाजीत क्या होता है भाई आप बता दो, किस चीज में इस्तेमाल होती है। तो जो बच्चियां हैं उनके बारे में इस तरह की बात कहोगे आप, सार्वजनिक कहोगे, आप कुश्ती उसके बड़े ओहदेदार हो तो इस तरह की बात करनी चाहिए। और देश में अपना बचाव करने का सबको अधिकार है, वो अपना बचाव कर रहा।
अपने बचाव में जो उसको चीजें कहनी वो कहें।
मैं आपसे पूछ रहा हूं, आप स्वामीनाथन कमेटी की बात करते हैं, आप जिस तरह से एमएसपी निकाली जाती है वो उसमें आंकड़ा है और सरकार सुप्रीम कोर्ट में कहकर आई है कि ये संभव नहीं है, फिर आप किस बात की,
जी। 2011 में क्या था? 2011 की जो एक स्टैंडिंग कमेटी थी उसमें 13 मुख्यमंत्री थे, नरेंद्र मोदी जी भी उस कमेटी में शामिल थे और इन्होंने एक रिपोर्ट दी थी उस टाइम के प्रधानमंत्री को कि एमएसपी देश में लागू हो, उस पर कानून बने। ये उन्होंने कहा था उस टाइम की, उस टाइम की कमेटी है, आज अपनी ही कमेटी को लागू कर दे।
अभी जो एमएसपी बढ़ाई है आप उससे संतुष्ट नहीं हैं?
नहीं कह रहा कि एमएसपी बड़ी है, उस पर खरीद तो नहीं है ना। अगर इस पर कानून बन जाएगा तो उस पर खरीद होगी। हमने ये कहा है कि सरकार को जितना खरीदना है सरकार खरीद करे, प्राइवेट पार्ट जो भी बिजनेस करेगा वो उसके कम पर खरीद ना करे, ये कानून बनेगा उसमें।
क्या आप 24 में एमएसपी को बड़ा मुद्दा बनाने वाले हैं किसानों?
बिल्कुल बड़ा मुद्दा बनाएंगे हम, 24 से मतलब नहीं, हमारा बड़ा मुद्दा बनेगा। हरियाणा में एमएसपी पे पहली लाठी हरियाणा में चली है, हरियाणा में तो लाठी चलेगी और 12 तारीख का बड़ा इशू वहां पर रहेगा, सूरजमुखी की खरीद होनी चाहिए, ये इशू हरियाणा का है।
क्या आपको लगता है कि ये जो कोशिश चल रही है विपक्ष की कि 2024 में सब एक साथ आएं, एक बड़ी कोशिश कर रहे हैं नीतीश कुमार, विपक्ष के कई मुख्यमंत्री जुटेंगे, पूर्व मुख्यमंत्री जुटेंगे पटना में, आपको बुलाया जाए ऐसी किसी मीटिंग में तो आप जाएंगे?
अभी तो एक पानी का जहाज है, समुद्र के बीच में है। अभी तो लड़ाई कैप्टन की है कि मैं कैप्टन, मैं कैप्टन, उसके साथ कैप्टन है और अंदर ही लड़ाई चल रही। कैप्टन की लड़ाई समुद्र के बाहर जब तट पर आ जाए जब लड़ाई लड़ ले, नहीं तो साथ तो डूबेंगे। लड़ाई जहाज चलाने की नहीं है, लड़ाई कैप्टन की है।
अगला प्रधानमंत्री आप किसे देखना चाहते हैं देश में?
अभी तो यही बनेगा, ये बीच में हट जाएगा, ये राष्ट्रपति बन जाएगा, फिर योगी जी प्रधानमंत्री बन जाएंगे।
आप जिस क्षेत्र में ज्यादा काम कर रहे हैं, जिस क्षेत्र में आप स्वयं मौजूद हैं, वहां दो राजनीतिक दल बड़ी कोशिश कर रहे हैं, उसमें एक है ओवैसी की पार्टी, कैसे आंकते हैं आप उनको?
हाँ जी, हाँ, उनकी कहाँ पार्टी हो तो बीजेपी की पार्टी, ओवैसी की कहाँ है? वो तो बीजेपी का है।
तो ओवैसी के लोग तो यही कहते हैं,
मौसी मौसी गए तो ये दोनों, ये एक ही मदरसे में पढ़े हैं, ट्रेनिंग इनकी एक जगह होती है दोनों की।
क्यों कहते हैं आप ऐसा?
हाँ तो ऐसा ही तो है।
क्यों कहते हैं आप ऐसा?
अरे ये जहां कहीं हारता सा दिखा उसको लगा दो। यहाँ क्या हुआ मेरठ में? आपने जब इलेक्शन यहाँ पर अभी था तो कोई गया मेरठ के अंदर, बड़ी बड़ी स्क्रीन लगा के और वीडियो यहाँ पर चलती रही, तो क्या प्रशासन की बगैर सहमति के चलेगी? वो क्या दिखाना चाहते हैं?
वो जहाँ पे सरकार काम कर रही वहां पे वो भी काम कर रहा है। ए और बी है दोनों, ये बी है वो ए है सरकार।
ठीक है साहब, अब मैं आपसे सवाल पूछूंगा, तीन सवाल पूछूंगा।
हाँ, तीन पूछो जी।
तीन सवालों के साथ मैं खुद ही आपको दो जवाब भी दूंगा।
हाँ जी।
आपको तो कुछ करना ही नहीं है, दो में से एक चुनना है।
हाँ बताओ।
आपको क्या लगता है कि 2024 में किसको प्रधानमंत्री बनना चाहिए, नरेंद्र मोदी को या राहुल गांधी को?
हमारे कहने से कौन किसको बना लग रहा
आपकी क्या इच्छा है?
भाई, दोनों उसमें क्या तो जिसको जनता चुनेगी वही बन जाएगा।
आपको क्या लगता है कौन बनेंगे? आप तो हवा का रुख देखते रहते हैं।
नहीं, हवा का नहीं, हम तो कागजों का देखो और डर का रुख देख रहे। ये तो सारे कब्जे में कर लिए। अब यहाँ कोई गिनती का कोई वो रहेगा कि कौन हारा और कौन जीता। ये डीसी जिसको चाहता है डीएम, हारे हुए कैंडिडेट को जीत का सर्टिफिकेट पकड़ा दे। कोई आदमी चौदह के बाद में कोर्ट में गया कि मेरी गिनती दोबारा करवा दो, कोई इलेक्शन कमीशन में गया कि मेरी गिनती दोबारा करवा दो। सौ से ज्यादा सीटें उत्तर प्रदेश में वैसे जिता के दी है इन्होंने। ये लो जी, आप हारे हुए जीत गए जी, जाओ जी। तो ये तो यही होगा, जिसकी सरकार जिसने पूरे सिस्टम पर कब्जा कर लिया तो वही बनेगा, चिंता मत करो।
आप भी उन्हीं में से हैं जिनको ईवीएम पर भरोसा नहीं है?
ईवीएम की जरूरत ही नहीं रहेगी, ईवीएम तो दूर की चीज रहेगी। अब ईवीएम का नहीं सवाल है, सवाल ये है कि जो कैंडिडेट हार गया, सर्टिफिकेट जीत का मिल गया, ईवीएम की जरूरत ही नहीं है।
आपको क्या लगता है कि मोदी अगले प्रधानमंत्री बनेंगे?
बनेंगे।
पक्का?
हाँ।
और वो पूरे पूरे अपना कार्यकाल पूरा करेंगे?
नहीं, पूरा कार्यकाल नहीं करें, बीच में से हटेंगे।
फिर आप हटाएंगे उनको?
नहीं, हम नहीं हटाएंगे, अपने आप ही हट जाएंगे। राष्ट्रपति भी तो बनना उन्हें फिर। ये सारे काम करके जाएंगे।
और फिर और फिर प्रधानमंत्री कौन बनेगा?
अरे इसे भागते भूत की लंगोटी से योगी जी की दिलवाए दो।
आप चाहते हैं कि योगी जी बने कि आप?
और बस जब जब बनानी लग रहे तो उसे ही बनवा दो, ये ठीक रहेगा।
योगी आपको ठीक लगते हैं?
ठीक रहे, इनते तो ठीक है।
बार बार लोग कह रहे हैं कि योगी और आपकी कोई बातचीत कोई करवाता है।
ना ना, बातचीत नहीं, बहुत खतरनाक आदमी, हमारी बात कहाँ मान रहा, एक भी नहीं मानता। इसे करण कौन दे रहा? ऊपरले वालों का सिकंजा है, चूड़ी चढ़ावे ऊपरले वाले। अगर मुख्यमंत्री किसी भी स्टेट का होगा और उसको फुल फ्लैश पावर दे तो वो अपने स्टेट में वो बहुत काम कर सकते हैं।
भविष्य में आप चुनाव लड़ना चाहते हैं या खेती करना चाहते हैं?
नहीं तो जितने भी ये एमपी एमएलए हैं, इन्होंने अपने व्यवसाय के आगे खेती लिख रखा है सारे ने। चुनाव लड़ना अलग चीज है, खेती करना अलग चीज है। ये भी तो चुनाव लड़ के खेती करें सारे के सारे।
लेकिन हम चुनाव से दूर रहेंगे, हम चुनाव नहीं लड़ते ना।
नहीं लड़ेंगे यूपी में ज्यादा आपको क्या लगता है किसानों के हितैषी कौन रहे, अखिलेश यादव या योगी जी?
मूवमेंट होते रहते हैं, जो सरकारें बातचीत करती रहती है और जो उसको पावर रहती है, उसको काम करने की, अगर उसको पावर रहेगी तो सब मुख्यमंत्री ठीक रहते हैं। लेकिन अगर मुख्यमंत्री के ऊपर भी कोई होगा और वो उससे बोझ के काम करेगा तो फिर वो काम नहीं कर पाएगा।
हम लोग इस समय मेरठ में हैं।
जी।
इस क्षेत्र में, आसपास के क्षेत्र में कई किसान नेता हुए, उनमें दो के नाम ले रहा हूं।
जी,
आपको क्या लगता है कि बड़े इनमें किसान नेता कौन रहे? चौधरी चरण सिंह और आपके पिताजी महेंद्र टिकैत जी, उनका भी मैंने इंटरव्यू किया था, आज आपका भी इंटरव्यू कर रहा हूं।
जी जी। चौधरी चरण सिंह जी पॉलिटिकल उसमें बड़े किसान लीडर रहे हैं और उन्होंने कुर्सी पर जब बैठे तो बहुत से कानून उन्होंने बनवाए, उन्होंने काम किया। टिकैत साहब नॉन पॉलिटिकल रहते हुए भी किसानों की आवाज सरकारों तक पहुंचाने का काम किया।
राकेश टिकैत, आपने करीब करीब सभी सवालों के जवाब दिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी धन्यवाद जी साहब, आपका भी धन्यवाद।
प्रेस कॉन्फ्रेंस में आज इतना ही। अगले हफ्ते मिलेंगे एक और खास मेहमान से। तब तक देखते रहिए ABP NEWS.